अब भाई देखो जो अच्छा काम करेगा वही आएगा चाहे बहन जी हो चाहे मुलायम हो चाहे कोई भी हो।
हम्म। यानी वो वो कहानी अब खत्म हो गई कि नहीं दलित हैं तो दलित ही वोट देंगे दलितों को, मुस्लिम है तो मुसलमानों को देंगे, यादवों को देंगे, ऐसा वाला खत्म हो गया जाति।
हाँ। ये हाँ ये तो ख़त्म हो गया है।
हाँ।
सर वहाँ सांसद तो है सर कभी आए ही नहीं हमारे गाँव में सर।
आजमगढ़।
आपके गांव में नहीं आए?
नहीं सर।
अब कम से कम हमारे गाँव में आती है तो थोड़ा गाँव में अपना देखते हैं गाँव में क्या सिस्टम क्या नहीं है वो सब देखना चाहिए उनको ना।
गाँव में आते तो हम लोगों के कि मोदी जी फिट किए हैं कि ईवीएम मशीन में गड़बड़ी है। लाभ तो बहुत मिला है सर सभी लोगों को पेंशन मिल रही है और ये सब राशन गल्ला फ्री मिल रहा है सर।
हम्म। हम्म।
कितने लोगों को किसान वाला पैसा मिल रहा है आवास आ रहा है सर।
यहाँ पे अगल बगल में जो यादव बस्ती थी वो लोग आते थे दारू शराब पी कर गाली हर एक चीज़ देते थे लेकिन आज वो एक यादव समाज लोग एकदम ठंडा हो गए हैं।
हम्म। सही बात है सर।
ठंडा हो गए हैं।
जब कहीं बारिश हो जाती है ना कि जाने के लिए रास्ता नहीं मिलता हम लोग को।
हम्म। बारिश में सड़कें खराब हो जाती हैं, मिट्टी वाली।
बहुत ख़राब हो जाती है।
2024 का चुनाव अब कुछ ही महीने शेष रह गया है। साढ़े नौ साल का मोदी सरकार अपना कार्यकाल पूरा कर चुकी है और देश एक बार फिर लोकसभा चुनाव में जा रहा है। 24 का चुनाव होने वाला है। हम लोग आजमगढ़ जिले के एक दलित बस्ती में हैं। यहाँ लोगों से बातचीत करेंगे कि सरकार की योजनाओं का कितना लाभ मिला है और किस तरह से वो देखते हैं मोदी जी के साढ़े नौ साल के कार्यकाल को और क्या उन्हें लग रहा है कि एक बार फिर से मोदी सरकार आएगी या फिर कोई दूसरी सरकार आएगी। क्या नाम है आपका?
विनोद कुमार सर।
विनोद जी, अपने बारे में पहले बताइए।
सर हम तो पढ़े लिखे हैं सर ये बीए पास किए हैं सर।
बीए पास किए हैं।
जी।
तो क्या लगता है मोदी जी के जो साढ़े नौ साल का कार्यकाल है, सरकार उन्होंने चलाया, तमाम जन कल्याण का कल्याणकारी योजनाओं की बात होती है, उसका लाभ कितना मिला है गांव में?
जी। जी। लाभ तो बहुत मिला है सर सभी लोगों को पेंशन मिल रही है और ये सब राशन गल्ला फ्री मिल रहा है सर।
हम्म। हम्म।
कितने लोगों को किसान वाला पैसा मिल रहा है आवास आ रहा है सर। ये तो ठीक है सर लेकिन बच्चे जो पढ़े लिखे बच्चे हैं सर उन लोगों को बेरोज़गार हो गए हैं सर बहुत पहले से पहले का बच्चा।
हम्म। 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 तो क्या वजह हो सकती है इसकी?
इसकी वजह हो सकती है कि कोई वैकेंसी नहीं आए सभी दलित लोगों को वैकेंसी आए उनको रखा जाए काम धाम पर सर सभी को नौकरी दिया जाए।
हम्म।
सरकार से यही रिक्वेस्ट है सर।
हम्म। यानी सरकार का टोटल कामकाज अच्छा है, बस बेरोजगारी वाला मामला संभल जाए तो सब सब ठीक है।
जी। सब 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 अच्छा है सर।
हम्म।
बेरोज़गार जितने बच्चे हैं सभी को नौकरी दिया जाए कहीं कहीं उसमें उनको रोज़गार लगाया जाए सर।
हम्म।
हमारी जी।
आप पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, लोग कह रहे थे कि जो पांच राज्यों का चुनाव हुआ वो 2024 का सेमीफाइनल है, जिसमें बीजेपी ने बढ़त बना ली, बीजेपी ने बाजी मार लिया।
जी।
तीन राज्यों में बीजेपी की सरकार आई, एक में कांग्रेस की आई, और मिजोरम की हम बात नहीं करते, है ना।
जी। जी। जी।
तो क्या लग रहा है उस हिसाब से 24 में फिर एक बार यहाँ पे मोदी जी की सरकार आ रही है?
जी ये तो कोई कहा नहीं जा सकता है सर।
हम्म।
किसकी सरकार है। लोग बताते हैं कि मोदी जी फिट किए हैं कि ईवीएम मशीन में गड़बड़ी है कोई कहता है कि क्या हमको तो ऐसा नहीं सर लगता है।
आपको क्या लगता है?
अगर ईवीएम मशीन में गड़बड़ी होती तो दूसरे राज्य का क्यों नहीं एक तरफा हो जाता है सर।
हम्म।
ऐसी कोई बात नहीं है, वो तो हवा होती है सर।
आपके हिसाब से अगर ईवीएम में गड़बड़ी थी तो दूसरे राज्य में क्यों लोग जीत जाते हैं?
तो वही सर है, वही बात है।
अच्छा, वहाँ पे लोग एक बात और कहते हैं, कहते हैं कि एक आध राज्य इसलिए छोड़ देते हैं ताकि कोई सवाल ना उठाए।
जी जी जी।
ऐसा भी हो सकता है, होने को कुछ भी हो सकता है।
वो तो है सर। जी।
लेकिन जब तमाम सवाल उठ रहे हैं, तमाम विपक्षी दल कह रहे हैं कि बैलेट पेपर से चुनाव कराया जाए, तो लोगों की भी बात तो माननी चाहिए कि नहीं माननी चाहिए?
जी। जी। हाँ सर, वो तो माननी चाहिए, लेकिन ब्लैक पेपर से वो ये होता है सर कि उसमें महीने भर लग जाएगा काउंटिंग करने में सरकार को सर। सरकार सिर्फ ये आजकल तो कंप्यूटर युग चल रहा है।
हमारे देश में एक चीज़ हमेशा होता है, चुनाव।
जी।
कभी ना कभी कोई ना कोई चुनाव होते ही रहता है, हर साल होते रहता है।
जी।
कभी प्रधानी का चुनाव, कभी बीडीसी का चुनाव, कभी जिला पंचायत का चुनाव, तो कभी विधायकी का चुनाव, तो कभी लोकसभा का चुनाव, है ना?
जी जी। जी। जी।
तो जब आराम से चुनाव हो रहा है, जब एक एक परीक्षा दे के महीनों महीनों उसके रिजल्ट, सालों साल रिजल्ट का इंतजार करते हैं, तो चार महीना में गिनती भी कर लेंगे।
हाँ सर, वो तो आपकी बात सर जायज़ है, लेकिन सरकार वो तो है, अब जो भी कर सकती है, जो वैसे कर सकती है सर।
सरकार जैसे चाहेगी वैसे करे। अच्छा अच्छा, यहाँ का सांसद कौन है पता है?
हमारे आपकी बस के नहीं सर उसमें और कुछ। यहाँ के निरहुआ।
निरहुआ हाँ
निरहुआ जी हैं।
जी।
हाँ गाजीपुर का
हाँ,
सर वहाँ सांसद तो है सर, कभी आए ही नहीं हमारे गाँव में सर।
आजमगढ़।
आपके गांव में नहीं आए?
नहीं सर।
अब कम से कम हमारे गाँव में आती है तो थोड़ा गाँव में हमारे देखते हैं गाँव में क्या सिस्टम क्या नहीं है वो सब देखना चाहिए उनको ना।
गाँव में आते तो हम लोगों के
कभी आते भी।
हम्म, नहीं, जैसे आपने बताया कि तमाम योजनाओं का लाभ मिल रहा है सरकार की, है ना, गांव में भी सबको मिल रहा है, मिल ही रहा होगा, तो उन्हीं की सरकार है, यहाँ यहाँ के सांसद हैं, लेकिन आपकी खाली शिकायत है कि वो आए नहीं।
जी। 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 नहीं सर, आए नहीं, आ जाते तो काम काज तो ठीक है सर, ऐसी बात नहीं है।
बाकी काम काज कैसा है उनका? हम्म
वैसी बात काम काज तो सभी ठीक हैं, लेकिन वो कभी आए नहीं।
हम्म हम्म
आ जाते हैं तो सिर्फ गांव में घूमना चाहिए। अब जीत गए हैं तो इसी एक ही जगह बैठे हुए हैं, शूटिंग कर रहे हैं।
मतलब अब तो चुनाव फिर हो रहा, फिर आएंगे?
सही बात है।
हाँ,
नहीं गाँव में थोड़ा हम थोड़ा आते तो देखते हैं गाँव में रास्ता फास्ता का बहुत दिक्कत होता है हम लोग को आर सी सी करवा देते हैं और फिर
जी।
क्या क्या दिक्कतें हैं यहाँ पे?
बाहर हाँ?
क्या क्या दिक्कतें हैं गांव में?
गाँव में यही है थोड़ा कि आने जाने के नाला फाला की व्यवस्था भी नहीं है और फिर रास्ता भी नहीं है ढंग का।
हम्म हम्म
और गाँव में आप घूमेंगे तो फिर कई बारिश हो जाती है ना कि जाने के लिए रास्ता नहीं मिलता हम लोग को।
हम्म बारिश में सड़कें खराब हो जाती हैं, मिट्टी वाली सड़क है।
बहुत ख़राब हो जाती है। हाँ और बाहर के भी बहुत कचरा रास्ता हो जाता है तो इसीलिए आते थोड़ा देखते हैं थोड़ा रास्ता पानी अपना व्यवस्था से बना देते तो सही रहता ना।
अच्छा। हम्म हम्म
थोड़ा ये गाँव में ये सिस्टम बेकार है थोड़ा।
अच्छा
हाँ वो थोड़ा भाई उनका अब हाँ
अच्छा, ये ये दलित बस्ती है ना?
जी सर।
हाँ।
आपका क्या नाम है?
शशि कुमार।
शशि कुमार।
जी।
कितना खुश हैं सरकार के कामकाज से?
हम तो बहुत खुश हैं सर।
तो क्या चाह रहे हैं चौबीस में फिर किसकी सरकार?
चौबीस में जब हम खुश हैं तो किसकी सरकार आएगी वो तो सबको पता है।
सबको पता है।
और वो मैं खोल के बोलते भाजपा
हाँ।
चाचा एक बात चाचा एक बात कह रहे थे कि हम भले ठीक है सरकार अच्छा काम कर रही है, लेकिन हम बसपाई हैं, ये कह रहे थे ना कि हम बसपाई हैं।
सरकार। जी
जी जी।
हाँ, ये ये बसपाई होना सपाई होना भाजपाई होना गुनाह नहीं है सभी लोग कुछ ना कुछ हैं।
नहीं सर ऐसा बात है कि अगर मान लो कोई भी है, किसी का अथवा हो सरकार हो
हाँ? हाँ हाँ।
हाँ।
काम कोई भी जब बढ़िया करेगा तो वही रहेगा।
बिल्कुल सही बात।
वही रहेगा।
हाँ चाहे कोई भी सरकार हो बस हमको काम से बढ़िया होना चाहिए।
हम्म हम्म
काम जैसे आदमी गरीब है नहीं कोई है उसको देखभाल करो देख उस जैसे एक है उसको व्यवस्था सही करो।
हम्म हम्म
बस यही हम चाहते हैं। सर ये मतलब मतलब नहीं है कि वो सरकार हो गया तो कुछ नहीं कर रहा है ये सरकार हो गया कुछ नहीं कर रहा है।
हम्म
कोई भी सरकार बन जाओ बढ़िया काम करो बस।
हम्म
इस सरकार में जो है गुंडागर्दी और
हम्म।
हाँ
हाँ सर ये तो बहुत आराम है सर।
ये सब तो बिल्कुल आराम हम लोगों के लिए है।
गुंडागर्दी खत्म हो गई।
हाँ नहीं तो यहाँ पे अगल बगल में जो आदो बस्ती थी
वो तो
हम्म।
वो लोग आते थे दारू शराब पी कर गाली हर एक चीज़ देते थे लेकिन आज वो एक आदो समाज लोग एकदम ठंडा हो गए हैं ठंडा हो गए हैं।
सही बात है सर। ये जो बात आप कह रहे हैं कि गाली पकड़ देते थे यादव यादव लोग आपके बस्ती के आसपास वाले अब नहीं देते।
नहीं देते हैं बिल्कुल ठंडा हो गए हैं। मार्केट में भी जाते हैं तो बोलते नहीं हैं कि कोई रिपोर्ट ना लिखवा दे।
पहले क्या होता था?
पहले कहा रे तई बीस रुपया दे चली। ठीका पे।
हाँ।
हाँ।
नहीं नहीं ये तो बात सही है।
सही बात है ये।
और फिर mayawati के राज में भी बहुत कड़ा शासन था इससे ज़्यादा कड़ा शासन उसी में था।
हम्म। अच्छा।
कोई बगैर टाइम के अगर टाइम से ड्यूटी नहीं जाओगे तो फिर वो भी उसके लिए कंप्लेंट होता था।
उसमें भी था इसमें भी।
हम्म।
उस mayawati भी राज में वो तो शासन था लेकिन
हम्म।
लेकिन अब सब लोग कोई गुंडागर्दी नहीं करता है।
इस ये भी में इसमें भी शासन ऐसी बात नहीं है। ये
अच्छा एक चीज़ हमें बताइए कि जैसे दलित समाज नहीं चाहता कि कोई दलित प्रधानमंत्री देश का बने, जैसे mayawati जी के बारे में बार बार कहा गया कि उन्हें प्रधानमंत्री बनना चाहिए,
हाँ।
नहीं बनना चाहिए।
लेकिन जिस तरह से उनकी राजनीतिक स्थिति है एकदम शून्य में चली गई थी, लेकिन हाल ही में फिर से सक्रियता तब दिखी जब आकाश आनंद को उन्होंने कमान सौंप दिया, तो लोगों को लग रहा है कि चौबीस में बहन जी एक बड़ा फैक्टर साबित होंगी।
हाँ तो उनका तो भाई अब भाई देखो जो अच्छा काम करेगा वही आएगा चाहे बहन जी हो चाहे मुलायम हो चाहे कोई भी हो।
हम्म। यानी वो वो कहानी अब खत्म हो गई कि नहीं दलित हैं तो दलित ही वोट देंगे दलितों को, मुस्लिम है तो मुसलमानों को देंगे, यादवों को देंगे, ऐसा वाला खत्म हो गया जाति।
हाँ। ये हाँ ये तो ख़त्म हो गया है ये सिस्टम ख़त्म हो गया है अब।
सही बोल रहे हैं?
हाँ हाँ सही है।
काम जो करे वो अच्छा।
काम भी वही हम आप बोलते हैं ना।
हाँ?
काम जो करेगा वही अच्छा है।
कौन कर रहा है काम? कौन कर?
हैं काम तो जो भाई देखिए दो ही सरकारें आई हम लोगों के एक mayawati एक योगी जी।
हम्म हम्म
हाँ योगी जी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म
केवल ये काम यह गलत कर रहे हैं कि बेरोज़गारी को रोज़गार दे दें इससे और, और उनका उन्नत बढ़ जाएगा सब उन्हीं की तरफ़ चला जाएगा।
हम्म। अच्छा, खाली रोजगार दे दें, बाकी योगी जी भी मस्त हैं, का, काम बढ़िया कर रहे हैं।
हाँ। हाँ। हाँ सब अब घर द्वार दे ही रहे हैं और गल्ला फ्री दे ही रहे हैं और जो है कि
हम्म हम्म।
पेंशन देता हूँ
पेंशन दे रहे हैं।
अच्छा एक चीज़ बताइए, ये ठीक बात, बहुत अच्छी बात आपने कही, सारी चीज़ें दे रहे हैं वो, बस खाली बेरोजगारी खत्म हो जाए तो चीज़ें एकदम समाप्त हो जाएंगी, ठीक है।
जी। हाँ। समाप्त हो जाए। हाँ।
थोड़ा सा आप आगे आ जाएं, आप आगे।
और ये बात और है कि गुंडागर्दी ख़त्म हो गई इससे धन्यवाद है योगी जी को धन कोट कोट प्रणाम हो।
हम्म हम्म। यानी योगी जी ने जो कहा था कि गुंडे उत्तर प्रदेश छोड़ के भाग जाएंगे, वो कर दिया काम।
हाँ। हाँ काम कर दिए इससे बहुत जनता खुश है।
हाँ, जनता खुश है।
हाँ पूरा।
तो सबकी अपनी अपनी राय है।
और इस राय पे आपका क्या कहना है, क्या सोचना है, हम ऐसे ही लोगों से बातचीत करके उनकी आवाज़ आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। सत्ता के शिखर पे बैठे लोगों से भी, लोगों तक वो आवाज़ को पहुंचाएंगे ताकि वो देखें, जाने, लोगों की समस्याओं से अवगत हों और उनका निदान कर सकें। तो बने रहिए badlega bharat पर, देखते रहिए। धन्यवाद।